Hello Everyone, मैं हूँ Rupali and welcome back to Roopali's Kitchen. Friends, आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ठेचे की रेसिपी, हरी मिर्ची और लहसुन का thecha. इसे thecha या फिर आप हरी मिर्ची और लहसुन की chutny भी कह सकते हैं। तो मेरे गांव में ये इसी स्टाइल में बनता था thecha, तो वही रेसिपी मैं आज आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ और इसे कोशिश की है कि गाँव के स्टाइल में ही बनाऊँ मैं इसे। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा एंड बेल आइकन पे भी हिट कर दीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए कम से कम बीस से पच्चीस हरी मिर्चियाँ और जिनको मैंने ना बीच में से कट कर लिया था और यहाँ पे मैंने एक पूरी लहसुन की गांठ ले ली है और यहाँ पे लिया है ये रॉक सॉल्ट, दो चम्मच के करीब भर के मैंने रॉक सॉल्ट लिया है। इसकी जगह आप सादा नमक भी ले सकते हैं, पर यहाँ पे मैंने रॉक सॉल्ट लिया है क्योंकि chutny वगैरह में ना इसका स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। आप कभी ट्राई करके देखिएगा, इसका स्वाद ना बहुत अच्छा लगता है, एक अलग ही एक फ्लेवर आता है उसमें, तो वो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने उसी को यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैंने लिया है तवा और तवा मेरा अपना रोज़ का रोटी बनाने वाला तवा है और इसमें मैंने दो चम्मच भर के जो है तेल ले लिया है। अब इसमें यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच भर के जीरा। जीरे को तड़का लेंगे और उसके बाद में अपनी जो हरी मिर्चियाँ हैं जिनको हमने स्लिट करके कट करके रखा हुआ था, उन हरी मिर्चियों को इसमें डाल देंगे। हरी मिर्चियाँ आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं, तीखी मैंने यहाँ पे तीखी वाली ली है हरी मिर्ची, तो आप कम तीखी वाली भी ले सकते हैं अगर आप कम तीखा खाते हैं तो। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया पूरा लहसुन एक साथ में डाल दिया है। अब इसको हम तेल में अच्छे से गर्म करेंगे, मतलब गर्म क्या करेंगे, ऊपर नीचे से अच्छे तरीके से सेक लेंगे। तो यहाँ पे ना मेरा तवा थोड़ा सा छोटा है और सारी मिर्चियाँ बार बार इधर उधर गिर रही थी, तो मेरे पास में बड़ा तवा नहीं है, तो यहाँ पे मैंने छोटे तवे पे ही कर रही हूँ। और अगर आपके पास में बड़ा तवा हो तो ऑब्वियसली आप वही लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने गिरते पुरते जैसे तैसे संभाल लिया है। <laughs> तो क्या होता है, लोहे के तवे पे जब हम बनाते हैं ना तो इसका फ्लेवर ना बहुत अच्छा आता है। एक तो रॉक सॉल्ट से इसका फ्लेवर चार गुना बढ़ जाता है और दूसरा लोहे के तवे पे इसको बनाने से इसका फ्लेवर जो है मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा अच्छा लगता है। गाँव में तो क्या करते हैं, चूल्हे पे इसको रख देते हैं तवे को, और जब जैसे ही मिर्ची वगैरह सिक जाएंगी ना तो उसको वो लोग लेते हैं, एक कोई भी लोटा वगैरह ले लेते हैं और उसका जो नीचे वाला जो पार्ट होता है उसी से उसको कुचल कुचल के इस तरीके से दबा दबा के इसका thecha बना लेते हैं। तो उसमें क्या होता है, पहली बात तो ये रॉक सॉल्ट जो हम डाल रहे हैं इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, ठीक है। और दूसरी बात, जो लोहे के तवे पे हम बना रहे हैं उसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और तीसरा उनके पास में सबसे बड़ा प्लस पॉइंट मुझे ऐसा लगता है कि वो होता है चूल्हा। उनका चूल्हे पे कोई भी चीज़ बनती है तो उसका स्वाद आपको पता ही है कि चार गुना बढ़ जाता है। मुझे ऐसा लगता है कि उसकी किसी भी चीज़ को अगर आप चूल्हे पे बनाते हो तो चूल्हे के जो कोयले के जो फ्लेवर निकलते हैं वो जो है बहुत अच्छा उस चीज़ को दुगना टेस्टी बना देते हैं।
फ्लेवरफुल बना देते हैं। तो यहाँ पे हमारी मिर्ची, लहसुन वगैरह ये सब कुछ ना अच्छे से आप देख सकते हैं इनके ऊपर ग्रिल मार्क्स आ चुके हैं। इसी तरीके से ग्रिल मार्क्स आने तक आपको इनको पकाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी मिर्ची, लहसुन और thecha ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। इसे मैंने हल्का सा ठंडा कर लिया था क्योंकि अभी हमें इन्हें पीसना है, पर बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे वरना थोड़ा पीसने में जो है ना इसको दिक्कत आएगी। तो यहाँ पे मैंने लिया है ये सिलबट्टा। ये सिलबट्टा मुझे मेरी सास ने मुझे गिफ्ट में, गिफ्ट में क्या मतलब मैंने उनसे मांगा था कि मेरे पास ये ऐसा है नहीं, शहरों में तो ये सब चीज़ें होती नहीं है। तो वहाँ से मैं अपने लेकर आई थी, ससुराल से इसको लेकर आई थी, मेरी सास ने मेरे लिए ख़रीदा था। तो आज मैं इसको इसी के ऊपर बना रही हूँ। आप चाहो तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी बना सकते हैं। इसे क्या है, बहुत ज़्यादा पीस के इसका पेस्ट नहीं बनाना होता है, तो पेस्ट बन जाएगा तो ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। हमें थोड़ा सा दरदरा टाइप का इसे बनाना होता है। तो यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से, अ, इसको पीस रही हूँ अपने हाथों से। और इस पर भी ये एक और मुझे ऐसा लगता है कि इस तरीके से जो सिलबट्टे पे बनाते हैं ना, तो उससे भी इसका टेस्ट अच्छा लगता है। तो और थोड़ा सा गाँव वाली फीलिंग भी आ जाती है ना, तो याद आ जाती है गाँव की। तो अगर वो लोग तवे पे नहीं बनाते हैं तो उसको इस तरीके से सिलबट्टे पे ही बनाते हैं। तो मैं भी, मैंने भी सोचा कि मेरे पास भी रखा हुआ है तो चलो इसका, इसको भी यूज़ कर लेती हूँ। तो आज मैं इसी के ऊपर आपको बना के बताऊँगी कि शहर वाले भी <laughs> इस तरीके से सिलबट्टे पे काम कर सकते हैं। और मैंने इसको गैस के ओटे पे रखा हुआ है, गैस के ओटे पे रख के ही मैं इसे बना रही हूँ। तो आपके पास अगर ये नहीं है तो आप इसे आराम से मिक्सर ग्राइंडर में इसको ग्राइंड कर सकते हैं, है ना। तो वैसे भी उसमें भी ये अच्छा बन जाता है, बट मुझे, मैंने कहा मेरे पास ये है तो मैं इसे यूज़ कर लेती हूँ और इसमें मुझे ऐसा लगता है कि इसमें स्वाद जो है वो दोगुना बढ़ जाता है। तो इसी तरीके से इसको घिसते जाएंगे और इसे बनाते जाएंगे और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको बनने में, तो ये फटाफट से बन जाता है। वैसे भी मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में इसे नहीं बनाया है तो इसे जल्दी से बना लेती हूँ इस तरीके से घिस घिस के। <laughs> घिस के क्या बोलते हैं इसको, पीस के, सॉरी <laughs> पीस के इसी तरीके से थोड़ी सी मेहनत हो जाती है, हाथों की एक्सरसाइज भी हो जाती है इस तरीके से करने से। और मेहनत का फल तो वैसे भी मीठा होता है, ये थोड़ा सा तीखा वाला फल बनेगा हमारा। <laughs> मीठे फल तो हम लोग खाते ही रहते हैं, तीखे फल भी अच्छे लगते हैं कभी-कभी खाने में। और गाइस अगर आपको ये मेरी मेहनत और मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही है ना तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और है ना, ये मैं यहाँ पे हमारी chutny जो है बनके तैयार हो गई है। अब इसे इस तरीके से निकाल लेंगे चारों तरफ से इसको, और यहाँ पे इसको इकट्ठा करके मैं एक कटोरी में से निकाल लूँगी। तो ये देखिए हमारा thecha कितना बढ़िया बना है, एक एक रेशा रेशा इसमें दिख रहा हुआ है। मैं थोड़ा सा जूम कर, फोकस कर देती हूँ। तो अगर ये, ये देखिए कितना टेस्टी, बहुत ही टेस्टी बनाता है ये। आप इसमें नमक मिर्ची अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एंड गाइज मैं बोलते बोलते रह गई थी कि वीडियो अगर पसंद आ रही हो आपको तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना तो फटाफट से भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में, ताकि वो भी गाँव की स्टाइल में thecha बनाना सीख जाएँ लोग।
तो यहाँ पे हमारा thecha बनके तैयार हो गया है। आई होप आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। मैंने सारी साफ़ सफाई वगैरह कर ली है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पर ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। एंड मिलती हूँ आपसे अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। एंजॉय कीजिए हमारे ठेचे को, गाँव वाले स्टाइल में बना हुआ thecha है ना। Bye bye.